Hi everyone, what's up, welcome to Apna College. और लास्ट वीडियो में हमने पढ़ा था एरेज के बारे में और आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं searching in arrays. तो यहाँ पे हमें एक एरे दे रखा होगा और एक की। इस की को हमें फाइंड करना है अपने एरे में और वो जिस भी इंडेक्स पे प्रेजेंट है एरे में वो इंडेक्स हमें रिटर्न करना होगा। And if that key is not present in that array तो we will return minus one. ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले पहला वाला जो एलिमेंट होगा एरे का उसको कंपेयर करेंगे हमारे की से। अगर वो मैच हो जाते हैं तो ठीक है, वरना नेक्स्ट एलिमेंट पे मूव करेंगे। ऐसे we will keep on moving to the next element till we find a match for the key. और जहाँ पे हमें मिल जाएगा तो उसका जो भी इंडेक्स होगा उसको हम रिटर्न कर देंगे। तो इसको कोड करते हैं। सबसे पहले हम यूज़र से मांगेंगे एरे का size and then we'll declare a, an array of size n. इसके बाद एरे एलिमेंट्स को इनपुट लेने के लिए हम एक फॉर लूप लगा देंगे। सो, हमारे पास हमारे एरे के एलिमेंट्स आ गए। अब हम की को भी इनपुट ले लेंगे जो हमें फाइंड करनी है एरे में। एंड यहाँ पे linear search करने के लिए हम एक अलग फंक्शन बना लेते हैं। तो ये रिटर्न क्या करेगा, ये इंडेक्स रिटर्न करेगा जो कि टाइप होगा इंट, राइट। और इसमें हम भेज रहे होंगे अपना एरे, एरे का साइज और जो की हमें फाइंड करनी है, राइट। तो यहाँ पे हम एक फॉर लूप लगा देंगे जो कि सारे एलिमेंट्स को ट्रैवर्स करेगा और चेक करेगा कि क्या array of I equal to key है। अगर है तो रिटर्न कर दो I, I is the index, और अगर नहीं तो हम रिटर्न कर देंगे माइनस वन। अगर पूरा फॉर लूप ख़त्म होने के बाद भी कहीं पे रिटर्न नहीं होता इंडेक्स तो हम रिटर्न कर देंगे माइनस वन। एंड यहाँ पे हम कॉल कर देंगे अपने फंक्शन को। इसमें हम भेज रहे होंगे एरे, उसका size and key. Save and run. तो फाइव एलिमेंट्स लेते हैं, कोई भी मैंने रैंडम एलिमेंट्स ले लिया यहाँ पे, and we need to find thirty seven. तो टू हमारे हमें इंडेक्स पे थर्टी सेवन प्रेजेंट है, राइट। बिकॉज यहाँ पे इंडेक्सिंग ज़ीरो से स्टार्ट होगी तो थर्टी सेवन का जो इंडेक्स होगा वो होगा टू। एंड इसको दोबारा देखते हैं कि अगर मैं लिखती हूँ फोर एलिमेंट्स and I search for an element जो कि प्रेजेंट नहीं है तो हमें आउटपुट मिल जाता है माइनस वन राइट तो अगर हम इसको टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के उससे सोचें कि इसका टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगा तो वो होगा ओ ऑफ एन क्योंकि एन साइज़ का अगर एरे है तो हम पूरे एरे को ट्रैवर्स कर रहे हैं तो उसकी जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो जाएगी, वो हो जाएगी ओ ऑफ एन अब एक और अप्रोच होती है which is used to find an element in an array ठीक है? तो उसको बोलते हैं हम Binary search. Binary search समझने के लिए आप ऐसे विजुअलाइज कीजिए कि आपको एक जो है आपकी टीचर जो है एक पाइल दे जाती है ऑफ चेक्ड आंसर शीट्स, ठीक है? और ये जो शीट्स हैं these are ordered from roll number one to fifty. अब आपको अपनी शीट निकालनी है इसमें और आपका रोल नंबर है थर्टी, तो क्या आप वन रोल नंबर से स्टार्ट करोगे सर्च करना कि पहले वन फिर टू फिर सो ऑन थर्टी तक? नहीं, आप क्या करोगे, आप आधी शीट्स उठाओगे और आप देखोगे कि आप कौन से रोल नंबर तक पहुँचो, है ना? तो सपोज़ आप आधी शीट्स उठाते हो और आपके सामने आती है रोल नंबर ट्वेंटी फाइव की शीट, तो आपको पता है कि आपकी शीट उसके बाद होगी। या अगर आप उठाते हो आधी शीट्स और आप देखते हो कि आप रोल नंबर थर्टी फाइव तक पहुंच गए हो, तो आपको पता है कि आपकी शीट जो है उससे पहले आएगी। तो ये बहुत एक बेसिक चीज़ हमें लगती है, बट यही जो टेक्निक है यही हम यूज़ करते हैं when we are looking for, we are searching for an element in an array. अब जब आप नेहा को सर्च करते हो जाके फेसबुक पे, तो फेसबुक कोई ए से थोड़ी ना स्टार्ट करेगा नेहा का एन ढूंढने के लिए, नहीं, उसको पता है कि एन जो है कहीं बीच में आता है तो वो बीच से स्टार्ट करेगा और वो ढूंढेगा उस हिसाब से कि एन जो है पहले आएगा या बाद में। तो ये सब होता है अपनी सर्च फास्ट करने के लिए, ठीक है। हमने Linear search की कॉम्प्लेक्सिटी देखी है कि वो ओ ऑफ एन है। अब हमें चाहिए कि ओ ऑफ एन से भी कम में हम अपने एलिमेंट को सर्च कर रहे हो, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं Binary search. तो Binary search में क्या होगा कि पहले तो Binary search इम्प्लीमेंट करने के लिए हमारे जो एलिमेंट्स हैं एरे में वो सॉर्टेड ऑर्डर में प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास एक है एरे जहाँ पे एलिमेंट्स सॉर्टेड ऑर्डर में है, मतलब कि इंक्रीजिंग ऑर्डर में है, और हमें ढूंढना है नंबर 27। तो यहाँ पे हम अपने की को फर्स्ट एलिमेंट से ढूंढना स्टार्ट नहीं करेंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम मिड एलिमेंट जो है अपने एरे का वो फाइंड करेंगे और उससे कंपेयर करेंगे अपनी की को। तो हमारा मिड एलिमेंट 21 है, तो हम 21 से कंपेयर करेंगे 27 को कि क्या वो उससे कम है या ज़्यादा। तो 27 जो है यहाँ पे हमारे मिड एलिमेंट से ज़्यादा है, तो ये तो पक्का है कि 27 इससे पहले प्रेजेंट नहीं होगा, राइट। अगर वो प्रेजेंट है एरे में तो उसके बाद ही होगा। तो अब क्या होगा कि हमें ये वाला जो पार्ट है एरे का ये सर्च करने की ज़रूरत नहीं है। हमारा जो सर्चिंग पार्ट है जहाँ पे हमें सर्च करना है अपनी की के लिए वो कम हो गया।
पहले वो पूरा एरे था और अब वो आधा एरे हो गया, राइट। तो पहले जहाँ से हम सर्च कर रहे थे उसका स्टार्टिंग पॉइंट ये था और एंडिंग पॉइंट ये था, है ना। अब जो हम सर्च करेंगे उसमें हमारा स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ से शिफ्ट होके यहाँ पे आ गया है, राइट। तो अब हम क्या करेंगे, हम फिर से इस पार्ट के लिए सिर्फ मिड पॉइंट निकालेंगे, मिड एलिमेंट, ठीक है। तो मिड एलिमेंट इस केस में हमारे पास आएगा 34, राइट। अब हम 34 को कंपेयर करेंगे दोबारा अपनी की से, क्या की 34 से कम है या ज़्यादा? तो ये कम है, तो इसका मतलब ये होगा कि हमारा की अगर एरे में प्रेजेंट है तो वो इससे पहले प्रेजेंट होगा। तो यहाँ पे हमारा अब ई जो है वो चेंज हो जाएगा, हमारा स्टार्टिंग पॉइंट यही रहेगा बट ई जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, राइट। और फिर हम की को इससे कंपेयर करेंगे क्योंकि एक ही एलिमेंट बचा है, और फिर हमें मिल जाएगा हमारा की जो हमें चाहिए था और हम इसका इंडेक्स जो है वो रिटर्न कर देंगे। तो इससे क्या हो रहा है कि जो हम पार्ट सर्च कर रहे हैं एरे में वो कम होता जा रहा है। पहले वो एन साइज़ का था, फिर वो एन बाई टू का हुआ और फिर एन बाई फोर का, और फिर हमें हमारा एलिमेंट मिल गया। तो अगर हमारा जो एरे है यहाँ पे तो सिर्फ सेवन साइज़ का हमने ले रखा है, अगर वो हंड्रेड साइज़ का है तो हम उसे आधा आधा करते रहेंगे, पहले फिफ्टी, फिर ट्वेंटी फाइव, फिर ट्वेल्व, फिर सिक्स एंड सो ऑन। तो हमारा जो सर्चिंग करने में जो टाइम स्पेंड हो रहा है वो कम हो जाएगा, और इसलिए हम यूज़ करते हैं Binary Search. इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बाद में देखते हैं, पहले देखते हैं कि इसको कोड कैसे करेंगे हम। तो कोड करने के लिए सबसे पहले हमने यूज़र से ले लिया इनपुट हमारा एरे, ठीक है। उसके बाद हमें अब एक फंक्शन लिखना है Binary Search, ठीक है, जिसका रिटर्न टाइप हो जाएगा इंट। यहाँ पे हम भेज रहे होंगे एक तो हमारा एरे, ठीक है, और हमारा आ जाएगा उसका साइज़ और फिर की। तो यहाँ पे हम की भी ले लेते हैं इनपुट। यहाँ पे अब हमें डिफाइन करना है हमारा स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट, हम पहले ही डिफाइन कर लेते हैं। तो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट जो हो जाएगा एस, वो हो जाएगा ज़ीरो, और जो एंडिंग पॉइंट हो जाएगा वो हो जाएगा एन, राइट। अब हमें जो काम करना है वो तब तक करना है जब तक हमारा S is less than equal to E.
क्योंकि अगर एस पॉइंटर जो है यहाँ पे ई से आगे आ जाता है तो हमें पता चल जाएगा कि हमारा जो एलिमेंट है वो इस एरे में प्रेजेंट नहीं है, हमें यहाँ पे माइनस वन रिटर्न करना है, है ना। तो ये जो भी हम काम करने वाले हैं वो तब तक करेंगे जब तक S is less than equal to E. तो सबसे पहले यहाँ पे हम मिड फाइंड करेंगे जो कि होगा S plus E divided by two. इससे हमारा जो मिड एलिमेंट का इंडेक्स है वो आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, जो एरे ऑफ मिड है, मतलब जो मिड एलिमेंट है उसको कंपेयर करेंगे अपने की से। अगर तो वो इक्वल आ जाता है तो हम रिटर्न कर देंगे मिड जो कि उसका इंडेक्स है। Else if array of mid is more than key, मतलब जो हमारा की है वो एरे ऑफ मिड से कम है, मतलब कि हमारा की जो है वो फर्स्ट हाफ में प्रेजेंट होगा, है ना। तो उसमें हम अपना जो एंड वाला पॉइंटर है जिससे हम डिनोट कर रहे हैं कि हमारा एरे ख़त्म कहाँ हो रहा है, उसको हमें मूव करना है। तो हम ई को कर देंगे मिड माइनस वन, राइट। जैसे कि हमने यहाँ पे किया था कि हमें पता था कि ये जो हमारा की है ये लेस देन मिड एलिमेंट है, तो इससे पहले ही प्रेजेंट होगा, तो हम अपने ई को यहाँ ले आए थे मिड माइनस वन पे, राइट। और जब हमें पता चला था कि हमारा की मिड एलिमेंट से ज़्यादा है, उस टाइम हमने अपने एस को शिफ्ट किया था, तो हम एस को ले आए थे मिड प्लस वन पे। तो हम वही करेंगे यहाँ पे, else S is equal to mid plus one. और अगर ये वाइल लूप ख़त्म हो जाता है और हम रिटर्न नहीं करते हैं तो हम यहाँ पे रिटर्न कर देंगे माइनस वन, राइट। तो इसको रन करके देखते हैं। पहले सी आउट कर देंगे Binary Search और यहाँ पे हम भेज रहे हैं अपना एरे एन की। तो यहाँ पे मैंने ले लिए फाइव एलिमेंट्स, ठीक है, ten, twenty, thirty, forty and fifty, and I have to search for forty. तो हमें इंडेक्स मिल गया इसका three, zero, one, two and three, right. तो ये हो गया हमारा Binary Search. अब इसकी कॉम्प्लेक्सिटी देखते हैं कि जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी यहाँ पे लग रही होगी वो कितनी होगी। To find out the time complexity of binary search, try to understand this. तो सबसे पहले हमारा जो लेंथ ऑफ एरे जिसमें हमें सर्च करना है अपना एलिमेंट, उसकी लेंथ होती है n, राइट। और उसके बाद नेक्स्ट आइट्रेशन में जो हमें सर्च करना है एरे, उसकी लेंथ हो जाती है n by two. After third iteration the length of array becomes n by two divided by two, so this is equal to n by two square. तो अगर हम ऐसे देखें तो के आइट्रेशंस के बाद जो लेंथ ऑफ एरे होगी जिसमें हमें सर्च करना है, that will be n by two raise to power k, right. So now let's suppose कि जो लेंथ ऑफ एरे है that becomes one after k iterations. तो हम n by two raise to power k को वन से इक्वेट कर देंगे एंड देन दोनों साइड्स जो है हम लॉग ले लेंगे, लॉग बेस टू, राइट। तो इससे क्या आ जाएगा, log n base two equal to k log two base two, that would be one, right. तो इससे हमारे आ जाएगा k is equal to log n base two. तो हमारा जो कॉम्प्लेक्सिटी है वो हो जाएगा O of log n base two. So this is the complexity of binary search. Linear search की जो कॉम्प्लेक्सिटी थी वो हमारी थी O of n, इसको हमने बना दिया है O of log n base two, which is less than O of n, right. So binary search is a better searching algorithm than linear search as it takes less time. Thank you and see you in next video.